ऐसे हम दूलकर साप करके काट लेते हैं और इस तरीके से बरतन में डालते हैं और इसे पकाते हैं तो मीडियम आज पर पकाएंगे और थोड़ा से खुला रखेंगे ताकि भाप निकलता रहे और इसे हम पकाएंगे अच्छे से इसमें नमक डालेंगे स्वादनुसार और जब एक्तम सूख जाये तभी इसको बंद करें ये पक कर तयार है आप जब जहें इसमें तड़का लगा कर खा सकते हैं तो अभी हम इसको तड़का लगाएंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारा वीडियो अब तक पहले जरूर पहुँचे और पसंद आए तो लाइक करें तो हम लेते हैं सरसो का तेल और इसमें डालते हैं लैसून और मिर्स डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे और फिर हम साग को डाल कर भूनेंगे अच्छे से यह हमारा सरसो का साग बन कर त्यार हो जाएगा बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा यह बहुत ही स्वाधिस्ट और हिल्दी है आसा करती हूं कि ये हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा कैसा लगा कमेंट करके बताएं धन्यवाद